नमस्कार दोस्तों मैं आप सभी के चिरपरिचे दोस्तु पस्थित हूँ आप सभी की सेवा में एक बहदी महतोपून जानकारी को ले करके जी हाँ छाती और गले में जमे हुए कफ से एक दिन में रहत दिलाता है ये तीन चमत कारी घरेलू उपाए एक बार इस्तेमाल किया तो फिर नहीं होगी आपको खांसी चाहें जैसी भी हो सूखी हो तर हो बलगम वाली हो या फिर तेज दवाओं के सेवन के कारण चाती पर कफ जम गया हो तो अपनाना चाहिए आपको ये घरेलून उसके जो बिलकुल सुरक्षित है और इन पर स्थितियों से आराम मिलता है लंबे समय से चली आ रही खांसी आपको पूरी तरह से दुखी कर सकती है और जितनी जल्दी हो सके आप इसे छुटकारा पाने की सोचते हैं खांसी समानिय तर जुकाम और फ्लू का साइड इफेक्ट होती है लेकिन यह एलरजी अस्थमा, एसीड, रिफ्लेक्स, शुशक ह और दवाओं के कारण भी हो सकती है खांसी अत्याधिक पीडा दायक और परिशान करने वाली हो सकती है इसलिए जो हम आपको बता रहे हैं इन्हीं युक्तियों को अपनाईए और इससे छुटकारा पाईए बदलते मौसम में खांसी जुकाम और बुखार जैसी बिमारिया होना बहुत ही आम बात है जब खांसी जुकाम और बुखार जैसी बिमारिया होती है तो इसके साथ एक बिमारी और होती है जो छाती और गले में बलगम जमने की बिमारी है गले में बलगम जमने से हमें स्वास लेने में तकलीफ महसूस होती है तथा यह अन्य कई बिमारिय उत्पन करता है इस समस्या से छुटकारा पाने के लिए हमें दवाईयों का सेवन करना पड़ता है जो कि बहुत जल्दी असर नहीं दिखाती हैं दोस्तों आज हम आपको बताएंगे च्छाती और गले में जमें हुए कफ से एक दिन में रहत दिलाने वाले तीन चमतकारी घर उपायों को आई जानते हैं शहद और निम्बू का प्रियोग निम्बू के रस और शहद मिला करके सेवन करने से छाती और गले में जमें हुए कफ से बहुत जल्दी छुटकारा पाया जा सकता है क्योंकि निम्बू में सिट्रिक अमल होता है जो कफ को नश्ट करने में करें काली मिर्च पांन से छ्छी का'llी मिर्च ले करके उनहें बारिक पीश लें अब एक style ले करके उस पानी में काली मिर्च का मिश्रन डाल दें और इस अच्छी तरह गर्म करें जब यह घुन घक ञय तरह हो जाए तो इसका 7 करें इससे छाती और गले में जमें हुए कफ की समस्या एक दिन में दूर हो जाती है हर तरह के खांसी का है इलाज ये अद्भुत तरीका जिहां बनाने की विध्य और सेवन करने का तरीका जान लीजिए 250 मिली लिटर दूध, 125 मिली लिटर पानी, एक गांठ हल्दी का चून और जरूरत के अनुसार गुड ले करके सभी को एक बरतर में डाल कर उबालना है और जब उबलते उबलते के वल दूध ही बाकी रह जाए तो इसे उतार लेना है फिर इसे चान कर खांसी के रोगी को गु करने से सुखी खांसी में लाभ मिलता है दूध में 50 पीपल डाल करके गर्म करके इसमें चीनी मिला कर रोज सुबह शाम पीने से खांसी ठीक हो जाती है शहद का उप्योग करना खांसी को दबाने का और गले की खराश में रहत पाने का एक प्रभावशाली तरीका है कई सुकस मेंब्रेन को आवरित करने और रहत पहुंचाने में मदद करती है अगर खांसी के कारण सोने में परेशानी होती हो तो सोने के पहले शहद का सेवन करना बहुत लाफकारी हो सकता है आपके लिए सुखी खासी में पान के साधे पत्ते में एक ग्राम अजवायन रखकर चबा करके रस निगलने से सुखी खासी मिटती है केवल अजवायन एक दो ग्राम खा करके उपर से गर्म पानी पी कर सो जाने से भी सुखी खासी तथा दमा और श्वास रोग में शिगर ही लाफ मिलत जिहां अजवाइन का सेवन कफ नश्ट करके फेफडों को मजबूत बनाता है चाती के दर्द में यह लाख पहुंचाता है 25 ग्राम अलसी यानि कि तीसी को कुचल कर 375 ग्राम पानी में ओटाएं जब पानी एक तिहाई यानिके 125 ग्राम रह जाए तो उसे मल चान करके 12 ग्राम मिश्रीम मिला करके रख लें उसमें से एक चमच भर करके काढ़ा एक घंटे के अंतर से दिन में कई बार पिलाएं इससे बलगम छुड़ जाता है जब तक छाती सा जानकारी आप सभी के लिए अगले एपिसोड में आप सभी के साथ जूड़ते हैं एक और बेहदी महतो पूनिज जानकारी को ले करके तब तक के लिए धन्यवाद नमस्कार दोस्तों झाल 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